करहिया मंडी में मृत्वे किसान के अंतिम संसकार से वापस लोट रही पूर्व जिला पंचायत अध्यच माया सिंग के वाहन पर कुछ अग्याद बनमासों ने किया पत्राओ घायल अवस्था में किया गया उपचार के लिए संज्या गांध्य अस्पताल में भरती पूर्व जिला पंचायत अध्य चवम भाजपानेत्री माया सिंग रिवार को ग्राम विवहारा क्रिसक सुरेश पटेल के अंतिम संसकार में सामिल होने के लिए गई थी जहां से वो वापस लोट रही थी गाड़ी में उनके साथ उनके पती वीरेन कुमार, पुत्र गौरव वो भतीचा अनिल भी बैठे था, रात करीब आठ बजे जैसे ही गाड़ी रायपूर करचुलियान थाना छेतर के जोगनियाई टोल पलाजा के पास पहुची वैसे ही अचानक उनकी गाड़ी में किसी ने पत्थर से हमला कर दिया, पत्थर उनकी गाड़ी का सीसा तोटे इस दोरान काच उनके सिर में घुज गिया जिससे वो गंभी रूप से घायल हो गई, इस घटना के बाद मौके पर अफरत अफरी का माहौल निर्मित हो गया, इस घटना की सूचना तुरंट पुलिस को दी गई जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुची और आरोपियों को इस घटना में घायल माया सिंग को रात में इलाज के लिए रीवा के संजय गांधे स्पिताल में भत्ती कराये गया, इस घटना की जानकारी लगते ही भाजपा के नेता और कारकरता अस्पिताल पहुच गए और काफी भीड़ी घट्टा हो गई, पुलिस आरोपियों की तल इसके बाद चार बाजपीया भूरूस के साथ भीड़ी चुको रिष्कदार में भीड़ी है तो वही दास अंत्यार में सामिको के लोगों वहां से साइन होई चले दो गड़ा से, रात में, रात में, इसके बाद जैसे आये टोल पुरा जाए गवास, 300 किलर मीटे पहले, पर्तम गाड़ी तो नीदीगी हो एक वही पराव से आवाजाई है, पर्तम जिटे है तो जालागे कि वही चलाए तरसमनिती तेसे आवाजे गाड़ी बुच्की तुरा है, उन्वालेंस हो इसके बाद भीड़ी तेक बाद जेखा तो इसके बाद बोरे फून जब आगाया तो हम बोले कि चलो बिसको सीधे अब भगाही नहीं रूपा, कुछ नहीं देख, अले हाज भीड़ी चलेगा, क्या साहिट चुछना मेली थी, कि पूर्वजिला पंचया रिद्धाक्षान मया सिंग जी वह गाड़ी से जा रही थी, तब ही मतलब किनी अज्यात विक्कियो इनकी ऊपर पत्थर से बिजवर गाड़ी पर बारिक लिया गया, किसी भी तरीकी की वह दी चलने की, पुष्टी नहीं हुई है, अभी तक पत्थर ही जो गाड़ी के अंदर से मिला है, कैसे इससे थे हैं उनकी जो छोट है, वो पत्थर से नहीं, काँच से तूटने, जो क काँस कम बीचे हो गाड़ी